नमस्कार, मैं हूँ श्रुति सिंह और आप देख रहे हैं the Buzz Story. जैसा कि हम सब जानते हैं, आज हिंदी दिवस है। सर्वप्रथम मैं आप सभी को हिंदी दिवस की शुभकामनाएँ देना चाहती हूँ। गर्व हमें है हिंदी पर, शान हमारी हिंदी है। कहते सुनते हिंदी हम, पहचान हमारी हिंदी है। हिंदी दिवस पर आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं विबग्योर स्टेट के सेल्स हेड बृजेश पांडे जी। आइए हम इनसे जानते हैं कि आखिर हिंदी को लेकर हमारी मातृ हमारी मातृभाषा हिंदी को लेकर आखिर इनकी क्या राय है। सर, जैसा कि हम हिंदुस्तान वासी हैं, हम हिंदुस्तान में रहते हैं, तो हमें आप ये बताइए कि अ, हिंदुस्तान में रहने के बावजूद हमें हिंदी दिवस पर एक दूसरे को बधाइयाँ देनी पड़ती है हिंदी ही दिवस की, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
श्रुति, मैं आपके इस प्रश्न का बहुत ही स्वागत करता हूँ। बहुत ही आ, क्योंकि ये आज के परिवेश में, आज के परिप्रेक्ष्य में एक बड़ा हास्यास्पद सी आ, मुझे समझ में आती है कि अपने हिंदुस्तान देश में अपनी हिंदी के लिए हमें एक शुभकामना देनी पड़ती है। कभी आपने सुना है कि जापान में जापानीज़ बोलने के लिए कोई शुभकामना देता हो, या चाइना में चाइनीज़ बोलने के लिए कोई शुभकामना देता हो, इंग्लैंड में इंग्लिश बोलने के लिए कोई शुभकामना देता हो? नहीं, ये हमने अपनी परिपाटी से परिवर्तित हुए हैं। हम अंग्रेजों के गुलाम आज सत्तर साल पहले नहीं, हम जब भी 200 साल ढाई सौ साल उन्होंने राज किया, उसके बाद जब यहाँ से गए तो साथ में हिंदी को लूट कर लेके चले, हमारे हिंदुस्तान को लूटने के अलावा हिंदी को भी लूट के लेके चले गए। हमारी परिपाटी, हमारी थाती थी जिसको लूट के लेके चले गए और एक तरह से हमको पंगु बना दिया, मानसिक रूप से पंगु बना दिया कि अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हैं तो आप कुछ नहीं जानते हैं। और यही मिशनरीज ने काम किया है, यही हमारे इंग्लिश मीडियम स्कूल भी कहीं ना कहीं जा रहे हैं। मेरा भी बेटा स्कूल इंग्लिश मीडियम पढ़ता है, क्योंकि ये साइकोलॉजिकल प्रेशर प्रेशर बन गया है कि अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हैं, इंग्लिश ठीक से नहीं बोल पाते हैं, तो आप देश भारत के पटल पर आप सुरक्षित नहीं महसूस होंगे, चाहे job point point of view से, चाहे बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो श्रुति जी, मैं इस बात का पुरजोर विरोध करता हूं कि आप हिंदी, हिंदुस्तान में रहते हुए हिंदी के लिए हिंदी दिवस मनाया जा रहा है, लेकिन आवश्यकता इस बात की है समझने की कि आ, हम गुलाम थे, चले गए, हम आज़ाद हुए, लेकिन हिंदी के रूप में भी हमें हमें आज़ादी चाहिए। तो इसके लिए हमको अधिक से अधिक प्रचार प्रसार करना होगा, अपने भारत हिंदुस्तान को पुनर्स्थापित करना होगा हिंदी के रूप में।
सर, जैसे कि आज के डेट में हमारे घर पे अगर कोई छोटा सा बच्चा और वो ग्रोइंग एज में है, तो उसे हम सिखाते हैं this is tomato, this is potato. हम ये क्यों नहीं बताते कि ये टमाटर है, ये अ, आलू है? कहीं ऐसा तो नहीं इन सब भी इन सब चीज़ों के बीच हम अपने राष्ट्रभाषा को ही खोते जा रहे हैं?
बिल्कुल श्रुति, ये बिल्कुल हम खोते जा रहे हैं। और मैं जैसा कि मैंने बोला कि चाइना जापान में पहले चाइनीज़ सिखाते हैं, जापानीज सिखाते हैं, इंग्लैंड में इंग्लिश सिखाते हैं, इसी से हिंदुस्तान में सबसे पहले हिंदी शब्द सिखाने चाहिए।
इंग्लिश ग्रेजुअल ग्रो करने चाहिए। आ, ये हमारे लिए एक बहुत ही आ, एक तरह से ख़राब बात हो रही है हमारे देश में कि हमें सबसे जैसे नाम है, चाहे अपने लोगों को बात करने में, कम्युनिकेशन में हिंदी में शर्म नहीं करनी चाहिए। हिंदी एक बहुत बहुत ही बड़ी भाषा है जिसमें से सारी भाषाओं को समाहित करने की क्षमता है। हिंदी में इंग्लिश के भी शब्द आते हैं, उर्दू के भी शब्द आते हैं, फारसी के भी आते हैं, अरबी भी आते हैं। बहुत सारे ऐसे शब्द हैं, लेकिन फिर भी वो हिंदी हिंदी अपनी गरिमा खोती नहीं। ठीक जैसे हिंदुस्तान ने पूरे देश में होने के बावजूद अपनी अपनी जो हिंदी प्रकृति है वो कभी खोया नहीं, उसी तरह ये ये हमें खोना नहीं चाहिए। हमें हमें अपने ही पक्ष में रखना चाहिए और हिंदी को हमें संजो कर रखना चाहिए। हमें हिंदी से ही शुरुआत करनी चाहिए अपने बच्चों के भविष्य की और अपने भविष्य की।
सर, जैसा कि हम सब जानते हैं आप विबग्योर स्टेट के सेल्स हेड हैं, तो आपके इस स्टार्टअप में हिंदी कितना महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और हिंदी एक आप लोगों के लिए हिंदी क्या रोल प्ले करता है?
देखिए, जब आ, हम रियल एस्टेट की बात करते हैं तो रियल एस्टेट में जो हमारी रजिस्ट्रियां हैं वो हिंदी में होती हैं और जो आ, लोकल भाषा में आ, जो हमारी कम्युनिकेशन है हम को, कोशिश करते हैं इसमें करें। फिर भी कोई बाहर से आता है, वो इंग्लिश बोल, एक तरह से उनके माइंड में रहता है कि नहीं इंग्लिश में ही बात करेंगे तो करेंगे, तो हम थोड़ी देर इंग्लिश बोलते हैं, फिर उसके बाद अपनी हिंदी पर ले आते हैं कि नहीं, हम अपनी अपनी भाषा में ही अपनी कम्युनिकेशन करेंगे और सारे डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस मैक्सिमम हिंदी में करते हैं। तो इसके लिए हम चाह रहे हैं कि हमारा हिंदी पुनर्जीवित हो, पुनर्स्थापित हो और हर जगह हर जगह हमें हिंदी के लिए हिंदी में ही काम करें हम।
सर, आज जो हमारा ये वीडियो हमारी जनता देख रही होगी उसमें कई ऐसे यूथ्स होंगे जो आज इंग्लिश प्रमोट कर रहे होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप हमारे यूथ्स को क्या संदेश देना चाहेंगे?
नहीं, आप इंग्लिश जानिए, इंग्लिश सीखिए, लेकिन कम्युनिकेशन आपस में कम से कम हिंदी में कीजिए। अपने परिवार में, अपने देश में, अपने लोगों से जरूर कम्युनिकेट। कहीं आउट ऑफ इंडिया जाना है, आउट ऑफ जाके बात करनी है जहाँ इंग्लिश में ही सिर्फ काम चल सकता है, तो वहाँ पर इंग्लिश जानिए, सीखिए जरूर। ये एक वर्ल्ड लैंग्वेज है, नो डाउट इसमें वर्ल्ड लैंग्वेज है, इसमें ऐसी कम्युनिकेशन होती है कि, लेकिन ये बाधक नहीं बननी चाहिए। इसमें चाइना बहुत बड़ा आपका इकोनॉमिक कंट्री है, पूरे विश्व में मानते हैं। जापान इकोनॉमिक कंट्री, वो इंग्लिश के पीछे नहीं पड़ती, वो बस एक दुभाषा रखते हैं, एक कम्युनिकेटर रखते हैं, अपनी बातों को कम्युनिकेट करते हैं। लेकिन मेरी सारी भाषाएं सुरक्षा की दृष्टि से, अपने विज्ञान की दृष्टि से, ज्ञान की दृष्टि से अपनी भाषा में ही आप प्रतिपादित कीजिए। तो मेरी मेरा आग्रह है कि जितना अधिक से अधिक संभव हो अपने हिंदी को विकसित और पुनर्जीवित और पुनर्स्थापित कीजिए।
मैं एक आखिरी प्रश्न आपसे करना चाहूंगी। हमने यूथ्स की तो बात कर ली, लेकिन आज के भी डेट में हम अगर बात करें कुछ घर के पेरेंट्स की, तो पेरेंट्स आज भी, आज पेरेंट्स की अगर हम बात करते हैं तो पेरेंट्स ये सोचते हैं अगर हमारे बच्चे जो है वो हिंदी को छोड़ के इंग्लिश बोलेंगे तो उनकी स्टैंडर्ड पे एक हाई लेवल दिखता है। तो उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे? क्या इंग्लिश बोलने से उनकी स्टैंडर्ड बढ़ जाती है और हिंदी बोलने से क्या उनकी स्टैंडर्ड लो हो जाती है?
नहीं जी जी, ये ये मैंने बताया ना कि जब देश आज़ाद हुआ, साथ में ये अंग्रेज हमारे पास एक थोप करके गए, एक आ, एक स्टैंडर्ड का हाई और लो का नोट थोप करके गए। ये बहुत बुरी बात है। इससे हम इस इस मास्क से हमें बाहर निकलना पड़ेगा, इस सोच से हमें बाहर निकलना पड़ेगा। और ये बिल्कुल नहीं है, कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन होता है, किसी भी भाषा में हो, सही चीज़ पर सही तरीके से बस बताया जाए और समझ में आनी चाहिए। वो किसी भी भाषा में हो सकती है। अगर आप मैं आपको कहूँ कोई मूक बधिर है जिसको बोलना नहीं आता, जिसको आ, लिखना नहीं आता, फिर भी अपना कम्युनिकेट करता है, तो भाषाएं, भाषा प्रतिबंधित नहीं होनी चाहिए। भाषा कम्युनिकेशन का एक तरह से विराम नहीं होना चाहिए। और हिंदी जो है, इसमें इंग्लिश से, हमारे इंग्लिश के घटाक्षेप से हम बाहर निकलना चाहिए जल्दी से जल्दी, और सिर्फ और सिर्फ हिंदी को हमें प्रयोग में लाना चाहिए, जितना मैक्सिमम से मैक्सिमम हो सके, जितना अधिक से अधिक हो सके।
तो देखा आपने तो देखा आपने विबग्योर स्टेट के सेल्स हेड बृजेश पांडे जी ने बताया कि इंग्लिश बोलने से लोगों की स्टैंडर्ड नहीं बढ़ती है और अपनी मातृभाषा बोलने से लोगों की नजरें नीचे नहीं हो सकती है। तो ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे the Buzz Story में। धन्यवाद।